नमस्कार मैं हूँ धोरल और आप देखरें तबकाल नियूस लाइट कोरोना का आतंग दुनिया भर में चल रहा था पर कोरोना वैक्सिन आने के बाद लोगों में रहाताई थी लोग पहले की सिचुवेशन में वापस आ रहे थे पर शायत कोरोना को ये देखना पसंद ही नहीं आया अब कोरोना अपनी दूसरी लहर के साथ इंडिया में फैल चुका है और सबसे भयंकर सिचुवेशन तो महाराश्र में देखने को मिल रही है बात करेंगे महाराश्र के नाधपूर की जहां वैशाली रगर घाट की है मर्शुरी से डेड बोडी घाट पर लाई गई और अंतिम संसकार का इंतजार के बाद जब पीपीड कीट खोल कर देखा गया तो वो वेक्ती जिंदा पाया गया इससे माना जा रहा है कि हॉस्पिटल और प्रशासन की इतनी बड़ी लापरवाही कैसे की जा सकती है या उनसे इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हो सकती है ये भी आपको सोचने और देखने वाली बात हो जाएगी लेकिन इसका ख्याल भी जनता को ही शायद रखना पड़ेगा अभी ऐसो लग रहा है तो आप अपना अगर पेशन्ट कई भी कोई भी हॉस्पिटल में लेके जाते हैं तो ये भी शायद खयाल जनता को ही रखना पड़ेगा कि अपना पेशन्ट जिन्दा है या मर गया इसमें हॉस्पिटल प्रशासन की इतनी लापरवा ही दिखाई दे रही है कि आम नागरीक इससे त्रस्त आ चुके है